नहीं था चार्ट का। आज है फरिश्ता डे, है फरिश्ता, फरिश्ता स्वरूप, चलता फिरता फरिश्ता, अव्यक्त फरिश्ता।
के
बाबा क्या कहते हैं?
औरों को भी यही शब्द
नहीं नहीं, ये तो गलत है।
बार बार याद दिलाती रही तो हर ब्राह्मण का
हम्म।
अभी लक्ष्य और लक्षण विशेष यही रहना चाहिए है भी, लेकिन नंबरवार यही लगन हो। अब फरिश्ता बनना ही है। फरिश्ता अर्थात इस देह साकार देह से न्यारा, सदा लाइट की देहधारी फरिश्ता अर्थात।
ये है आज का फरिश्ता बनना। <clears throat> तो फरिश्ता मतलब क्या? Humans measure, angels donate. अर्थात म- मनुष्य जो है कैलकुलेट करता है। हम हमेशा सोचते हैं, इवन एक स्माइल के लिए भी, मैंने स्माइल किया, उसने क्यों, उसने तो किया ही नहीं, मैं करती रहती हूँ, वो कभी करती नहीं है। हम सोचते हैं हम कैलकुलेटिव नहीं है, बट हम बहुत कैलकुलेशन में करते हैं। उसने ऐसा नहीं किया ना, अब मैं ऐसा नहीं करूंगी। मतलब मेरी अच्छाई जहां मैं गिव अप कर देती हूँ उसको कहेंगे मेजरमेंट। तो मनुष्य मेजर करता है, एंजल्स देता है, बिस्टो करता है, देता रहता है ऑलवेज। वो देखता नहीं है उसने कितना किया, उतना मैं करूंगी, मुझे करना है। तो आज जैसे बाबा कहते सहयोगी बनना, ब्राह्मण आत्मा ही सहयोगी। ब्राह्मणों के लिए डोनेशन नहीं चाहिए, दान नहीं देते हम, हम सहयोग करते हैं। क्योंकि वो आत्मा भूल गई, ब्राह्मण आत्मा, उसको केवल रिमाइंड कराना होता है। जैसे एग्जामिनेशन में नहीं होता है, हम लोग आ, करते हैं एक को, जैसे कुछ बात भूल जाते हैं तो कुछ ऐसे ऐसे टेक्निक करते हैं, हाथ के इशारे करते हैं ताकि वो उसको याद आ जाए।
नहीं तो ये क्या कर रहे हैं हम, हेल्प कर रहे हैं। तो ब्राह्मण आत्माओं में इसको कहेंगे हेल्प। तो हम चाहे अपने सहन शक्ति धारण करके शांत रहे, मतलब हम हेल्प कर रहे हैं। तो Angels Donate और Humans Measure. इसके बाबा की मुरली है 26/393 की। कब हम दे सकते हैं, किसको कहेंगे देना? ऐसे कभी नहीं समझो यह है ही ऐसा। अगर ये भी संकल्प कर दिया किसी के लिए मेरे मन में है ये तो है ही ऐसा, तो वाइब्रेशन तो रहेगा ना, कैसा भी हो, लेकिन आप नेगेटिव वाइब्रेशन को बदल पॉजिटिव वाइब्रेशन रखेंगे तो वो आत्मा भी नेगेटिव से पॉजिटिव में आ ही जाएगी, आनी ही है। तो कभी इतना सा भी किसी के लिए लेबलिंग आ गया, वो आत्मा वो फरिश्ता नहीं बन सकता। फिर वो वाइब्रेशन रहेगा, वो दे नहीं सकता है। वृत्ति द्वारा रूहानी वाइब्रेशंस फैलाने हैं। वृत्ति है रॉकेट, जो यहाँ बैठे बैठे जहां भी चाहो, जितना भी पावरफुल परिवर्तन करना चाहो वह कर सकते हो। ये रूहानी रॉकेट है, जहां चाहो और जितना पारि, केवल वृत्ति में ये जो अंडरलाइन किया ना, ये वर्ड न हो, ये तो यह है ही ऐसा। अब अपना एक होमवर्क कल का एक कैटेगरी देखो, कितने ऐसे मैंने इसमें लेबलिंग किए हुए हैं, ये तो है ही ऐसा, नेगेटिव वाली लेबलिंग। चाहे ये बड़ा कंजूस है, उसको हम नेगेटिव नहीं समझते, कुछ कुछ ऐसे वर्ड्स है, ये तो गुस्से वाला है, है ऐसे लेबलिंग। हाँ, जो भी, जो भी ऐसे नाउन सोच के रखा होगा वो वाला कैटेगरी नोट करके लाए, देखेंगे हम कल क्या करते हैं उसका। नेक्स्ट, तो दूसरा है, दो है एंजल्स की क्वालिटीज। मनुष्य जस्टिफाई करता है, Angels Reconcile करता है। कई बार हम बहुत सारी बातें जस्टिफाई करते हैं, ये ना वहां हुआ ना फिर ऐसे गई, इसलिए फिर ऐसा हुआ, इसलिए फिर मुरली मिस हुई, इसलिए फिर ऐसा हुआ। डिफेंड करने की कोशिश करता है मनुष्य, जस्टिफाई करेगा ताकि अ, मेरे ऊपर ब्लेम ना आए। और एंजल्स जो है मिलाने की कोशिश करेगा, वो जस्टिफाई नहीं करेगा, महसूस और मिलाना ये एंजल्स करता है। तो उसके लिए बाबा ने क्या महावाक्य किए बताए हैं। नेक्स्ट, चाहे वो रियल में रॉन्ग भी हो, लेकिन आप उसका रॉन्ग धारण नहीं सम, धारण नहीं समझना, धारण नहीं करना, समझना अलग चीज है। नॉलेजफुल भले बनो, लेकिन नॉलेजफुल के साथ पावरफुल बन करके उसको समाप्त कर दो। तो Angels Reconcile मतलब क्या करते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल कोई भी रॉन्ग को, रियल में भी रॉन्ग है तो समझेंगे जरूर, लेकिन नॉलेजफुल है, पावरफुल बन करके उसको समाप्त कर दो। समझना अलग चीज है, समाना अलग चीज है, समाप्त करना और अलग चीज है। समझदार उसको कहा जाता है जिसको समझना भी आता है और मिटाना भी आता हो। ये है, कोई भी एक तो जस्टिफाई नहीं करना, और एंजल्स कैसे दे सकते हैं, उसका रॉन्ग भी है तो उसको बुद्धि में मतलब समझना है, धारण नहीं करना है। धारण इन द सेंस, उसको अगर मैंने लेबलिंग कर दी तो धारण कर ली, उतना पोर्शन मेरा बुद्धि का नेगेटिव रहेगा। तो इसका मतलब अगर मेरे दस लेबलिंग है तो मेरा दस ऐसे पोर्शन है बुद्धि के जो नेगेटिव रहेंगे, और पर्टिकुलरली उन आत्माओं के लिए जो मेरे साथ रहती है, फिर तो बहुत ज्यादा हो गया। इसलिए बाबा कहते हैं कि बच्चे समझना, समाना और समाप्त करना। तो देने के लिए चाहिए ये चार बात। ती, तीसरा पॉइंट समाप्त करना, नॉलेजफुल के साथ पावरफुल। इजी है तो जस्टिफाई नहीं करे, लेकिन रिकंसाइल करे हर बात को। कैसे मुझे जोड़ना है, कैसे मुझे मिलाना है। रिकंसिलेशन करते ना, रिकंसिलेशन क्यों बताया? क्योंकि करना चाहिए कि मुझे क्लास करनी चाहिए, ये है एम। अब उस क्लास करने के लिए हम कहते हैं बैंक रिकंसिलेशन करते हैं ना, तो बैंक के साथ अपने स्टेटमेंट को रिकंसाइल करते हैं। एक का तो एक्यूरेट होता ही है, तो एंजल्स मतलब एक एक्यूरेट है। अब बाबा ने ये कह दिया आज, तो अब मुझे उससे मुझे कितना रिकंसाइल करना है, अपनी जो स्टेटस है उसको उसके साथ मुझे मिलाना है, उसको कहेंगे रिकंसिलेशन। कि जैसे अभी बाबा ने कहा है समझना है लेकिन समाप्त करना है, तो दोनों हो। हम लोग सोचते दोनों का बैलेंस होना चाहिए, बैलेंस दोनों का नहीं होता है।
समझना है लेकिन उसके साथ फिर समाप्त करना है। वो एक मिनट के लिए होता है, फिर उसका समाप्त करना ये ज्यादा होता है। नेक्स्ट उसके, तो इसलिए ये ब्रह्मा बाप समान आज पूरे दिन ये फीलिंग से चलता फिरता फरिश्ता बने और बाबा को इमर्ज करे। इनफैक्ट आज बाबा को फरिश्ता स्वरूप में, स्वयं का भी फरिश्ता स्वरूप, फरिश्ता स्वरूप स्वमान से भी कोइंसाइड करता है, वाइसलेस। तो बाबा का फरिश्ता स्वरूप सामने इमर्ज रखे और बाबा को साथ रखे फरिश्ता स्वरूप में, स्वयं का और बाबा का। तो ये आज का पुरुषार्थ रहेगा सारा दिन। और कल हमारा सबसे इम्पोर्टेंट, आज पूरे दिन ट्वेंटी फर्स्ट डे है भट्टी का, तो ये बहुत ब्यूटीफुल पुरुषार्थ है।
बाबा
हम्म।
बाबा क्या आपसे मैं दो बातें कर लूं?
हाँ बच्चे आओ तुमको मैं बाहों में भर लूं।
ओ बाबा क्या आपसे मैं दो बातें कर लूं?
हाँ बच्चे आओ तुमको मैं बाहों में भर लूं।
ओ बाबा आपने साकार में सींची मधुबन की फुलवारी, आपने साकार में सींची मधुबन की फुलवारी, कहाँ चल दिए छोड़ कर जब आई अपनी बारी। आप कहे कुछ भी कैसे मैं ड्रामा कह दूं, ओ बाबा।
तो मेन जो आज का पुरुषार्थ ये रहेगा कि चलते फिरते फरिश्ते और ये वाला बाबा की फरिश्ते की प्रेजेंस फील करे। अब क्यों करना है वो कल से पुरुषार्थ से कनेक्टेड रहेगा और, अ, सारा दिन बहुत अच्छा लगेगा। बाबा फरिश्ते स्वरूप में पूरे घर में घूम रहे, उस घर का पूरा प्रोटेक्शन है सब बातों से, कोरोना से भी है, सबसे प्रोटेक्शन है जिस घर में बाबा फरिश्ता स्वरूप में घूम रहा है और मैं स्वयं भी फरिश्ता स्वरूप में हूँ। तो ये वाली फीलिंग और धारणा तो हम सबको पता ही है क्या करना है सारे दिन। ठीक है, तो फिर कल हमारा फरिश्ता 21 दिन आ, आज ही समाप्ति वो लास्ट है तो कल बाबा को हम भोग लगाएंगे ही स्पेशल। बहुत जो भी आत्माओं ने एफर्ट्स पुरुषार्थ किया 21 दिन का, और जो यहाँ है आ सकते हैं तो बाबा के भोग के समय तक, मतलब मुरली पहुंचे बहुत अच्छा है, भोग के समय तक जरूर पहुंचे। बाबा को हम भोग लगाएंगे, उसके बाद फिर थोड़ा अनुभव का लेन देन करेंगे। ठीक है, तो जिन्होंने भी किया है अपने अपने स्थान पर भी, तो वो भी मतलब भोग लगाएंगे ही साथ में, तो और वो अपना।